सीवान वे सुरक्षा व्योस्ता का जनाजा निकल चुका है फिर जहाबाद अस्पताल की हो या सड़की हर जगा पर पुलिस के हाट धेले नजर आ रहे हैं सीवान सदर अस्पताल से आज एक नौजात बच्ची चोरी हो गई है परजनों के मताबिक कल साम पांच बजे ऑप्रेशन करके बच्ची का जन्म हुआ था और आज सुबर नकाब पोस महिला महिला वाड के अंदर से बच्ची को लेकर फरार हो गई परजनों ने बताया कि नकाब पोस महिला वाड के अंदर पहले बच्ची को लेकर खेला रही थी और मौका पाते ही बच्ची को लेकर फरार हो गई बच्ची की गायब होने की सुषना पाते ही परजनों ने सिवान सदर अस्पताल में हंगामा करने लगे एम अस्पताल प्रसासन एम महिला वाड के अंदर तैनात गाड के उपर आरोप लगाने लगें पर जुनों ने बताया कि गाड की लपरवाई से बच्ची गाइब होई है वहीं सुचना पाते ही नगर थाने की पुलिस मौके पर पहुँच मामले की तहकीकात में लग गई सदर अस्पताल के अंदर से बच्ची का गाइब होना संदेख खड़ा करता है नहीं पूरे मामले में CS ने बताया कि मामले की जानकारी हुई है जाच किया जा रहा है CCTV केमरे की मदद ली जा रही है लावार्ड के बाहर भी CCTV केमरे लगा हुआ है उसको भी खंगाला जा रहा है कि अर्वल रही है और स्वेर ने बनके वह वो साथ में बेची थी और ख़लाने के लियत से वह अपने गोद मेली इसका मांड जो है कि उस्तना में बचाने क्यूंबा पता चल पाए CCTV के माध्यम से हैं कुछ आस्पताल को सब्सक्राइब है लगा हुआ है यह चालू है यह खड़ाब है यह परा कुछ चलता या कि नहीं है उसके जा रहे हैं पुलिस को इन्फार्मेशन किया जागा इस वाइट दिश्टी तर्व गार्ट कि यह लेकिन हम भी पास आंजगाट है कि शुद्ध लेवारूं प्रिया रहा है और क्या हुआ है अस्पताल में के सारकारी का वह गार नहीं था वह आएनकाप इनकापन के खेल रहा था खेला रहा था लड़की बचे लेके लिक है उसका बाद लेके भाग गए और उसको हम पाच्चानते नहीं था कुछ हो बोला महिला था क्या बोलियो उको खेला रहा था वाटक अंडर से बच्चा थिया बच्ची बच्ची थी कल पांच बजे प्रेशन होके हुए इसके अरोप्त किसको मानते हैं किसकी गाड का लपरवाई है जाल